सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Daily News Affairs की सीरीज़ में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या है। दोस्तों, आज से करीब डेढ़ साल पहले तालिबान ने अफगानिस्तान की सत्ता हथियाई थी, जिसके बाद वहाँ के जो तत्कालिक राष्ट्रपति थे अशरफ गनी अहमद जई, उनको देश छोड़कर भागना पड़ा था और तभी से अफगानिस्तान में मानव अधिकार हनन के मामले बढ़ते जा रहे हैं। देखिए, यहाँ पे मानव अधिकार हनन का जो सीधा सा तात्पर्य निकलता है, सीधा सा जो मतलब है वो ये कि कोई शख्स या सरकार नागरिकों को अपने अकॉर्डिंग कार्य करवाए, ठीक है, अपने अनुसार चलाए। और बात की जाए अफगानिस्तान की तो यहाँ पर खासतौर पर जो महिलाएं हैं उन पर ज़्यादा प्रतिबंध है। लेकिन जो अफगानिस्तान, यहाँ पे चिंता की बात सिर्फ यही नहीं है, यहाँ की जो इकोनॉमी है फ्रेंड्स, यानी कि यहाँ की जो अर्थव्यवस्था है उसकी हालत और भी ज़्यादा चिंताजनक है। पिछले दो दशक तक जो अफगानिस्तान है ये अमेरिकी सेना की देखरेख में चला है। दोस्तों, अमेरिका ने 2001 में तालिबान और वहाँ के आतंकवादियों को ख़त्म करने के लिए अपनी सेना को अफगानिस्तान भेजा था। बाद में वहाँ तैनात जो अमेरिकी सैनिक थे फ्रेंड्स, वो अफगानी सेना को ट्रेनिंग देने लगे ताकि वो खुद आतंक का सामना कर सके, आतंकवाद को ख़त्म कर सके। तब जाकर अमेरिका ने अपनी सेना को धीरे धीरे वापस बुला लिया। 2021 में जब अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अपने सभी सैनिकों को वापस बुला लिया तो अमेरिकी सैनिकों ने वापस लौटना शुरू किया फ्रेंड्स, तो तालिबान ने यहाँ की सत्ता पर कब्जा कर लिया और उसके बाद से अर्थव्यवस्था जो पहले से ही खराब थी वो और भी ज़्यादा बिगड़ने लगी। दोस्तों, विश्व बैंक के आंकड़े के अनुसार तीन सौ अड़सठ डॉलर प्रति व्यक्ति सालाना आय के साथ अफगानिस्तान दुनिया के सबसे गरीब देशों में शामिल है। यहाँ के प्रति व्यक्ति की जो सालाना इनकम है फ्रेंड्स वो है थ्री सिक्स एट डॉलर प्रति वर्ष, ठीक है, जो कि काफ़ी कम है और यही अफगानिस्तान को दुनिया के सबसे गरीब देशों में शामिल करता है। दोस्तों, अफगानिस्तान की जो कुल आबादी है वो है चार करोड़ बीस लाख के समथिंग और इसमें से आधी से ज़्यादा जो पॉपुलेशन उनका पालन पोषण ठीक से नहीं हो रहा है। यहाँ से आधी से ज़्यादा जो जनता है वो भूखी सोती है। फ्रेंड्स, इस वर्ष के बजट में वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण जी ने घोषणा की है कि इंडिया इस वर्ष, ठीक है, इस फाइनेंशियल ईयर में अफगानिस्तान को 200 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद करेगा और ये पैसे अफगानिस्तान को अनुदान और कर्जे के रूप में दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये बजट 2023 की कुछ हाईलाइट थी, इसको भी आप नोट करिएगा। इंडिया ने 200 करोड़ रुपए देने की घोषणा की अफगानिस्तान को और तालिबान ने भी इंडिया के इस फैसले की सराहना की है। अफगानिस्तान में जो संकट बढ़ा है इसके पीछे कई वजह है, जैसे बाहरी मदद में कमी, भूकंप से लेकर बाढ़, भयंकर ठंड, इसी प्राकृतिक आपदाएं भी अफगानिस्तान में आती रहती है, जिससे यहाँ की इकोनॉमी और भी ज़्यादा खराब है। इसके साथ ही पूरी दुनिया में जो महंगाई बढ़ रही है उसका सीधा सा असर कमज़ोर अर्थव्यवस्था के बीच अफगानिस्तान पर और भी ज़्यादा पड़ा है। देखिए, अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद विदेशों में जो अफगानिस्तान की संपत्ति पड़ी है, अफगानिस्तान की सेंट्रल बैंक की जो कुल संपत्ति पड़ी है वो है 9.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर। ठीक है, 9.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर, इतनी संपत्ति को विदेशों में फ्रीज किया जा चुका है। अब ऐसे में तालिबान के सामने देश चलाना और भी चुनौतीपूर्ण बन गया। इन हालातों में देश की वित्तीय व्यवस्था को सुचारू बनाए रखने के लिए तालिबान सरकार ने राजस्व के नए के साथ कुछ पुराने तरीके अपनाए। वो नए और पुराने जो तरीके फ्रेंड्स वो है जैसे कर वसूली, हफ्ता वसूली, ऐसे तरीके तालिबान की गवर्नमेंट अपना रही है। दोस्तों, अफगानिस्तान की सत्ता हथियाने के बाद तालिबान ने कर वसूली को बढ़ा दिया है।
ठीक है, पूरे अफगानिस्तान पर तालिबान का नियंत्रण है और वो भी सैन्य नियंत्रण है। अब ऐसे में उसने कर बढ़ा दिया तो कोई उसके खिलाफ बोल भी नहीं सकता। साथियों, विश्व बैंक के एक आंकड़े के मुताबिक, यानी कि वर्ल्ड बैंक के एक आंकड़े के अनुसार अगर देखा जाए तो दिसंबर 2021 से लेकर अक्टूबर 2022 तक तालिबान सरकार ने 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर इतना कर इकट्ठा किया, जो कि काफ़ी अधिक है। ठीक है, किसी भी ग्रुप या किसी भी सरकार के द्वारा अब तक जो कर इकट्ठा किया गया उन सबसे ये अधिक है। इसके साथ ही जो तालिबान है फ्रेंड्स, उसने अफगानिस्तान की सरहद पर सैन्य नियंत्रण किया हुआ है, जिसके चलते वहाँ से आने जाने का भी वो कर वसूलता है। ठीक है, अगर वहाँ से कोई आ जा रहा है तो उसका भी वो कर लेता है। इसके साथ ही सरहद के रास्ते जो आयात निर्यात होता है, जो भी व्यापार किया जाता है, ठीक है, उसका भी वो टैक्स लेता है। यही जो सीमा शुल्क है, ये तालिबान सरकार की आय का एक बड़ा जरिया बन चुका है। तालिबान सरकार कर वसूलने के मामले में दूसरी सरकार से काफ़ी सख्त है, जिससे यहाँ का जो सारा पैसा है फ्रेंड, जो भी टैक्स का पैसा है, वो तालिबान की जेब में जाता है। अब इससे फ़ायदा भी हुआ है। अब इससे फ़ायदा ये हुआ है कि तालिबान की सख्ती की वजह से अफगानिस्तान में भ्रष्टाचार काफ़ी हद तक कम हो चुका है। ठीक है, क्योंकि जो भी पैसा होता है, जो भी गवर्नमेंट का, जो भी टैक्स का पैसा होता है, सीधे तालिबान की जेब में जाता है। ठीक है, बीच में जो भ्रष्ट ऑफिसर्स होते हैं उनको यहाँ पे कुछ नहीं मिलता, यानी कि भ्रष्टाचार काफ़ी हद तक यहाँ पे कम हो चुका है। दोस्तों, सरहद के इस कर के अलावा ये अफगानिस्तान की जनता से धार्मिक कर भी वसूलता है, ठीक है, जिसको बोलते हैं अशर और ज़कात। फ्रेंड्स, इसके साथ ही जो अफगानिस्तान है, ये प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से अगर देखा जाए तो काफ़ी संपन्न और काफ़ी परिपूर्ण देश है। यहाँ पे कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, सोना, तांबा और अनेक कीमती पत्थर जैसे खनिज काफ़ी मात्रा में है। दोस्तों, इन खनिज संपदा की जो कुल वैल्यू है, जो कुल कीमत है, वो है एक लाख करोड़ डॉलर। ठीक है, ये अनुमान अमेरिकी रक्षा मंत्रालय के विशेषज्ञों और कुछ भूगर्भ शास्त्रियों ने लगाया था। ठीक है, पर यहाँ सबसे बड़ी जो समस्या है वो ये कि इसके खनन के लिए यहाँ पे पर्याप्त मशीनरी और ट्रांसपोर्ट की कोई सुविधा नहीं है। और दूसरी बात, यहाँ कोई निवेश नहीं करना चाहता। अफगानिस्तान की जो मौजूदा हालत है उसको देखते हुए यहाँ पे कोई इन्वेस्ट भी नहीं करना चाहता। कि ये तो हो गई यहाँ के खनिज संपदा की बातें। दोस्तों, सत्ता में आने से पहले जो तालिबान था उसके आय का प्रमुख जरिया था अपहरण, जबरन वसूली और आपराधिक काम। ठीक है, इसके साथ ही जो तालिबान है अफीम की खेती भी करवाता था। अफीम की खेती ये तालिबान की आय का प्रमुख स्रोत था। लेकिन माना जा रहा है कि पिछले साल तालिबान ने अफीम की खेती पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया। लेकिन अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि क्या सच में तालिबान ने इसका प्रतिबंध लगाया है? दोस्तों, तालिबान जो ये अपनी वित्तीय व्यवस्था के बारे में ज़्यादा जानकारी साझा नहीं करता है। अभी तक जो भी अपडेट थी वो हमने आपको बता दी है। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर लीजिए। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish you all the very best. Thank you so much.